सभी दर्शकों को जय श्रीमन नारायण। मैं आचार्य पंडित मंगल पांडे आप सभी दर्शकों का ABNN में हार्दिक स्वागत करता हूं। भगवान श्रीमन नारायण की कृपा आप सभी के जीवन में बनी रहे, सभी के गृह में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति हो। आज कार्तिक पूर्णिमा का यह उत्तम दिवस है, तो आइए मैं सभी दर्शकों को बताऊं कि आज के दिन हमें ऐसा क्या करनी चाहिए जिसके करने मात्र से हमारे जीवन में, हमारे गृह में, व्यापार में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति हो और मरणोपरांत हमें मोक्ष की प्राप्ति हो। कहा गया है जिंदा रहते हमारा जो इस भौतिक जीवन में जो भी हम क्रियाकलाप करते हैं वो तो बहुत उत्तम है, लेकिन कहा गया है कि मरणोपरांत हमारा जो यह शरीर है इसको कौन सा क्या प्राप्त होता है, मोक्ष, स्वर्ग, नरक, लोक या कहाँ हमारा यह शरीर जाता है, इसके लिए हमें कौन से उपाय करने चाहिए। आज कार्तिक पूर्णिमा का जो यह शुभ दिवस है, आज के दिन दान, स्नान, जप, दीपदान और भी बहुत सारे क्रियाकलाप का बहुत ही अलग-अलग फल है। आज के दिन अगर हम ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें, उसका जो फल है वह प्रत्येक दिन से दस गुना ही नहीं अपितु सौ गुना फल प्राप्त होता। आज के दिन हमारी समस्त सनातनी लोग जाकर करके गंगा स्नान करते हैं। गंगा स्नान का आज का जो फल है बहुत ही उत्तम है। आज के दिन हमारे सभी माताएं दीपदान करती है, दीपदान का जो फल है वो बहुत ही उत्तम है। इस प्रकार से आज के दिन हम क्या करें, सर्वप्रथम ब्रह्म मुहूर्त में जगने के पश्चात अगर आप अपने गृह में हैं तो भी चार बज के अट्ठारह मिनट से लेकर के सुबह छः बजे के पहले आप अपने गृह में ही स्नान करें। स्नान करते समय हो सके तो गंगा, जमुना, सरस्वती, गोदावरी, नर्मदा, सिंधु, कावेरी, इन सभी नदियों का ध्यान कर करके आप स्नान करें। भगवान नारायण को अपने हृदय में विराजित करते हुए आप स्नान करें तो ऐसा करने मात्र से आपको मरणोपरांत मोक्ष की प्राप्ति होती है। और अगर आप इस भौतिक जीवन में भी आपको भगवान श्रीमन नारायण जो है समस्त मानव जाति ही नहीं अपितु पूरी धरा के पालनहार हैं, तो भगवान नारायण आप पे अति प्रसन्न होते हैं ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करने मात्र से ही। तत्पश्चात हो तो आप भगवान सूर्य को अर्घ दें। उसके बाद अपने गृह मंदिर में बैठ करके जितना अधिक से अधिक हो आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का अधिक से अधिक जप करें। भगवान नारायण के अनेक नामों का स्मरण करें। अगर विशेष रूप से हो तो आप विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ आज के दिन अवश्य करें। संध्याकालीन आप चाहें तो दीपदान भी कर सकते हैं। अगर दीपदान हम घर में करते हैं तो उसका फल दस गुना, अगर हम किसी नदी के किनारे करते हैं तो उसका फल सौ गुना प्राप्त होता है।
तो इस प्रकार से दीपदान करने का जो महत्व है आज के दिन बहुत ही उत्तम है। अगर आप किसी गरीबों को भोजन करा सकते हैं तो बहुत ही उत्तम है। आज के दिन भगवान नारायण की आप अपने गृह में कथा करें तो भी आपके लिए अनंत फलगुणादायी होता है। और ऐसा करने मात्र से आपके जीवन में, व्यापार में, गृह में सुख शांति समृद्धि की प्राप्ति होती है और आप आनंदमय प्रसन्नमय होकर के इस भौतिक जीवन में अपना जीवन गुजारते हैं और मरणोपरांत आपको मोक्ष की प्राप्ति होती है। अब लोग हमें ये भी कहते हैं कि पंडित जी मरने के बाद कौन जानता है कि हमारे साथ क्या होता है, हमारे इस शरीर का क्या होता है। मैं आपको इसका एक उदाहरण दे दूं कि एक बच्चा वो भी है, एक बच्चा वो भी है जिसके पैदा होते ही हम हर्षोल्लास से उसका स्वागत करते हैं, लेकिन एक बच्चा वो भी उत्पन्न होता है जो कि पैदा होते ही हॉस्पिटल में उसके पीछे लाखों करोड़ों रुपए खर्च हो जाते हैं और वो बहुत ही ज़्यादा कष्ट में रहता है। अब आप बताइए मुझे कि उस बच्चे ने जन्म लेते ही ऐसे कौन से कर्म कर दिए जिसका वो फल भोग रहा है। तो उस बच्चे के पूर्व जन्म के जो कर्म का फल है वह भोग रहा है। जो बच्चा का वो पैदा होते ही आप हर्षोल्लास मना रहे हैं, तो उस बच्चे का पूर्व जन्म के कर्म ऐसे थे कि वह पुनः पृथ्वी पे आने के पश्चात लोग उसके लिए खुशियां मना रहे हैं, लेकिन एक बच्चा हुआ है जो पैदा होते ही लाखों करोड़ों रुपए अपने माँ बाप का खर्च करवा रहे हैं और उनके शारीरिक कष्ट भी है। तो उसके पुन-, पूर्व जन्म के जो कर्म के फल हैं उस प्रकार से वो है। तो इसीलिए भगवान नारायण मोक्ष प्रदाता है। तो kartik purnima के दिन आप जितना अधिक से अधिक हो भगवान नारायण के नामों का स्मरण करें, आप दान करें, जप करें, तप करें, विशेषतः आप चाहें तो हवन करें, यज्ञ करें, इन सब का विशेष महत्व बताया गया है। इस प्रकार की और भी बहुत सारी जानकारियों के लिए आप बने रहें ABNN के साथ। सभी दर्शकों के ऊपर, सभी भक्तजनों के ऊपर भगवान श्रीमन नारायण की अनंत कृपा बनी रहे। जय श्रीमन नारायण।